अस्टेरिया ने वर्ल्ड टेस्ट चेंपिन्शिप के फाइनल मैच में पहले खेलती हुए भारत के सामने विशाल 479 रन का स्कोर बनाया इसके बार टीम इंडिया के लिए स्लामी बल्ले बाजी करने उत्रे रोही शर्मा और शुमन गिल ने शुरू में कुछ आकरशक चोके लगाए मगर इंगलेंड की धर्ती पर अपना पहला टेस्ट मैच खेलने वाले स्कोर्ट बोलेंड ने कृष्माई गेंड से शुमन गिल को बोल्ड कर सभी के होश उडा डाले जिसका वीडियो सोचल मीडिया पर वायल हो रहा है इसी तरह आईपल 2023 में बल्ले से 890 रन बरसाने वाले शहजादे गिल ओवल में चक माखा गए दरसल बोलेंड ने अपने पहले स्पेल के दूसरे ओवर में भेतरन गेंड बाजी का नजारा पेश किया उनके ओवर की चोथी गेंड को गिल भाप नहीं सके और गेंड पढ़ने के बाद हलकी अंदर की तरफ आई गिल ने गेंड को खेला नहीं और जाने दिया जिससे गेंड सीधा जाकर स्टम्स पर लगी और गिल के होश उट गए वहीं गिल का जैसा ही विकरगीरा पूरे मैदान पर स्थन नाटा पसर गया इस तरहे गिल पंदरा गेंडों में दो चोखों की मदद से तेरन बना कर चलते बने